अगली कॉलर है हमारे साथ ममता जी, स्वागत है आपका।
जी मैम बहुत बहुत नमस्कार आपको।
जी नमस्कार मैम।
जी मैं हकीम साहब से बात करना चाहती हूँ। बहुत दिन से लगा रही हूँ फ़ोन पहली बार लगा आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
मैम बात कर लीजिए।
स्वागत है आपका लता जी।
जी नमस्कार सर आप तो हज़ारों साल जी हैं सर आपका प्रोग्राम देखती हूँ मैं।
हम्म।
जी।
जी जी। सर मुझे हकीम साहब मुझे प्यास बिल्कुल नहीं लगती।
हम्म ठीक है।
जी और खा जी और खाना बिल्कुल हजम नहीं होता कुछ भी खा लें इच्छा ही नहीं होती खाने के लिए।
ठीक है ठीक है।
जी और प्यास बहुत दिन हो गए कम सालों हो गए बरसों हो गए।
आयु बता दीजिए अपनी।
जी मेरी पचास से ऊपर है।
ठीक है।
पचपन छप्पन के लगभग।
तो देखिए, प्यास लगने के लिए एक मामूली सी चीज़ बता रहा हूँ। ये जो पनवाड़ी पान बेचता है ना, ये सादा पान, ये उसमें कुछ लगाइए नहीं, कत्था चूना वूना कुछ नहीं, बस आधा पान और सादा पान, सिर्फ पान और कुछ नहीं। चबा के खा लीजिए और पानी पी लीजिए। इससे आपको पूरे दिन प्यास लगेगी और आप जितना प्यास लगे उतना पानी पीजिए। और क्या सवाल था?
खाना खाने की इच्छा नहीं होती और वो डाइजेस्ट नहीं होता।
हाँ, इसके लिए आप एक नुस्खा बना लीजिए। और सौंफ, सौंठ, ज़ीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, मेथी का दाना। देखिए, बहुत मशहूर और कामयाब नुस्खा माना जाता है ये यूनानी का। और ये नुस्खा यूँ है कि सौंफ 100 ग्राम, सौंठ 100 ग्राम, ज़ीरा अजवाइन 100-100 ग्राम और धनिया मेथी 100-100 ग्राम, इसको पाउडर बना के रख लें। और एक आता है नमक जैतून, दिखने में बिल्कुल नमक जैसा ही होता है लेकिन स्वाद में नमकीन नहीं होता है, उसकी पहचान होती है। तो एक चुटकी नमक जैतून दो गिलास पानी में मिला दें और इस पानी से ये जो छह चीज़ों का पाउडर आपने बनाया है ये एक चम्मच खाएं और ये पानी पी लें। तो ये पूरे पेट के सिस्टम पर काम करता है, दस बारह रोगों पर ये बड़ा कामयाब भी से काम करता है। घरेलू नुस्खा है। और नमक जैतून असली नहीं, नकली भी मिल जाता है। ये एसिडिटी, कब्ज़, बवासीर, इन्फेक्शन, भूख ना लगना, इन रोगों में काम आता है। फिर लीवर हमारा सुस्त हो जाता है अक्सर, तो भूख नहीं लगती, तो ये लीवर को कहता है कि जिम्मेदारी से काम कर अपना और थोड़ा फास्ट हो जाए। किडनी की बड़ी सफाई करता है और भूख लगाता है, वरम दूर करता है, इन्फेक्शन दूर करता है, बवासीर दूर करता है, बहुत सारे रोग को फ़ायदा करता है। स्किन प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छा है। इस तरह इस्तेमाल करें, फ़ायदा उठाएं।